नमस्कार दोस्त कैसे हो आप सब का अपका हमारे चैनल पर कि कि आपका भी सिवीनिस को हो खुराब हो चुका है आप भी इसको ठीक करने चाहते हो pessoal कि क्या गल्तिया में होतते हैं बिना किसी देरी के जिहां गाईज आपने बिल्कुली थमनिल ठीक देखा है कि आपको आपना civil score कैसे बढ़ाना है 0 to 800 How to improve your civil score सबसे पहले गलती मैं आपको बता दू civil score improve तो आप कर लोगे मैं आपको बताया तो कैसे होगा जाद नहीं 90 days के अंदर आपका हो जाएगा don't worry फिलाल मैं आपकी गलती आप बता दूग आप गलती कहाँ पर करते हो सबसे बड़ी गलती आपकी होती है आप time to time EMI नहीं पर करते आपका एक question उट जाएगा यहें पर कि भाई साब lockdown में हमारे पास कोई income नहीं है हम payment कहां से गरे जाहिर सिवात बिलकुल correct question की income नहीं है तो हम payment कहां से गरे इसमें गलती हमारी भी नहीं है इसमें गलती सारी banks की है कि वो आपके account में bouncing लगा रहे है जिससे आपको परिशानी हो रही है great history आपकी खराब हो रही है क्यों one time payment जो आपका हमेशा आता है चाहिए आप कहीं भी चाहिए कर लो civil.com पे bank.com पे वहीं आपकी दिक्कात हो आते कि आपकी history खराब होते है कि आपको आगे जाकर load नहीं मिल भाएगा तो ऐसा बिलकुल आपका civil score ठीक नहीं होगा होगा जरूर होगा सबर करो सब होगा one by one आप सुनते रहें कैसे कैसे आपका होगा पहले चीज आप time to time payment करना आप note करते है ना how to improve your civil score का बतारो कि आप अपना civil score कैसे बढ़ा सकते हो कि सबसे पहले अपना payment time to time करना one time payment करना अभी जो हो गया वो हो गया lockdown की बात की बात बता रहा हूं और अभी इस दौरान में अगर आप ठीक करना चाहते हो तो time to time payment करना first दूसरा अपना loan कभी भी settlement मत करना अब जातर मैं बता दू क्या होने वाला है जो होने वाले मैं आपको पहले बतायता हूं कि लोग क्या करेंगा बांसिंग लगा दी गई है तो एंड में आके जो इनका पचाजार का मालो सत्तर हो गया तो क्या कहेंगे कि भी हमारा लोन कर दो settlement तो settlement में क्या होगा आपका civil score हो खराब हो जागा किस वैस होता आपको यह बताएता हो मैं कि क्यूं होता है और क्यूं खराब होता है settlement में आपका civil history प्रॉपर बताऊंगा क्या आपको confusion ना हो आपने बैंक से लाग रुपे लिए लाग रुपे लिए जी आपने उसमें से 50.000 पे कर दिए बच गया आपका प्रिंसिपल पचास जार रुपे आप जैसे आपका 50.000 पे इंक्लूड यह समझना कि भाई मापको यह रुपे का बैंक आप से लाख रुप लिए नहीं एक लाग कर देगा किसी किसी का bank more frame अगर वो नहीं देंगे तो क्या होगा आपका जो civil है हर bounce 5 पर खराब होते जाएगा माइनस होते जाएगा और जब यह माइनस होते जाएगा तो आपकी पूरी खराब हो जाएगी तो यहीं पर कस्टमर क्या करते हैं ये सोचते के भाई यहां वहारा स्विल खराब हो चुका है तो अब हम इसको पूरा पे करें ही क्यों तो यहां पर वह सैटलमेंट कर वाले तो अगर आप ने ऐसा किया तो मुझे कमेंट में जरूर बता देना व कि आप time to time payment करना दूसरी कभी भी अपना ECS bounce मत करवाना भाई ECS bounce मत करवाना तीसरा loan settlement अपना कभी भी नहीं करना आपको loan settlement आपको कभी भी नहीं करना wave of लेलो bank से वो अच्छा है जो आपके ओपर question mark खड़ा ना कर दे भाई कि आपने payment कप करी ऐसा होता है कि payment लेने के बाद भी आपको बोला था आपके इतना पैसा बाकी है तो ऐसा नहीं अगर आप कोई wave of करवा रहे हो लोन तो वहाँ पर जरूर अपना लिखेत में एक letter ले ले लेना कि आपको कोई दिक्कत ना है ठीक है तीन बता दिये अपना account maintain करके चलो और अगर कोई bill payment आप करते हो we'll payment अगर आप करते तो उसको time to time करो ठीक है अगर आप ने छोटा सा भी loan लिए छोटा सा भी लोन लिए तो उसको time to time पर पेखरना बिलकुल time to time पे better your credit score by taking लोग विदा लॉंग टेनर अगर आपका क्रेट स्कोर अच्छा होगा तो आपको लंबे समय तक के लिए लोन लिए दे दिया जाएगा यह आपके बैनिफिट है कि आपका लोन ठीक होने का बैनिफिट क्या होता है तो जो चीज चीज बता दी है अब एक चीज और याद रख चीज बता दो सिविल स्कोर अपडेट होने में 45 दिन का टाइम लगता है मेरे बाई 45 दिन का आप जैसे ऐसे पेमेंट करते रहोगा आपका अपडेट होता रहेगा इसलिए मैंने कहा 90 डेस के अंदर आपका जो सिविल स्कोर हो पूरा ठीक हो जाएगा कुछ लोग क्या करे स्क्राइब कर लेना और बैल एकन जुरूर प्रेस कर दिना जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना है समस्य ना है और अभी आप कंडिशन देखी रहे हो कि इस दुरान में आपको क्या करना है वह अपने बैंक से समय ले लो ठीक है मेल कर सकते हो आप उनको आप ब्रांच में जाके विजिट भी कर सकते हो अगर आपको टाइम लेना है तो तो दोस्त घबराइये मत हम आपके साथ है और कोई दिक्कत है तो हमें कमेंट में जरूर बताना तो मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और जया बरत